मैं आपका सो दबंगी जो काफी प्यार मिल रहा है लोगों से अभी भी इमने देख रहा हूं तो काफी प्यार भी भी मिल रहा है जी तो सबसे नंबर वन सो है इस समय दबंगी तो आपका सपर किस तरह से रहा है दबंगी के साथ जी बहुत अच्छा रहा इन फैक्ट मुझे अच्छा लग रहा है कि मैं बच्चों की साथ काम कर रही हूँ यूनो फेले मैं डरा करती थी कि यार इतने सारी बच्चे होंगे इरिटेट करेंगे सेट पे बट ये सारी बच्चे काफी समझदार है काफी सुल्जे हुए है काफी प्रोफेशनल है और इनके साथ काम करने में मेरा जो बच्चपना है वो बहार निकल रहा है क्योंकि मैं हमेशा उन से घिरी रहती हूँ जो मेरी बेटी बनी है जई वो तो मेरे पीछे बीचे रहती है शी इस लाइक डालिंग टू मी और माही भद्रा जो दबंगी बनी है शी इस अमेजिंग बतलब इतने छोटी उम्र के इतनी अच्छी आक्टर मैंने आज तक नहीं देखी इनफेक्ट हमारे कईवर ने इमोशनल सीन्स होते है तो मुझे आखों में आसू लाना होता है मुझे इसके लिए वो प्यार जताना होता है पर उसकी जरूत ही नहीं पढ़ती आक्टिंग करने की क्योंकि वो इतने क्यूटली इतने उसंटली बोल देती ना कि अपने आफ वो एमोशन आता है मैं खुद बच्छा बन गया उनके साथ साथी नवात्रू सेट पे और किसके साथ आपको काम करने मा मज़ा आ रहा है सबके साथ बच्छों के साथ मानव इस देर आमिर है यह दोनों लड़के पागल है जब भी हमारा इक साथ सीन होता है तो हम हमेशा हसते और मस्ती करते रहते है तो प्रॉपर नक्रा अदली आटिटिट्यूड तो उसके हाँ से खाना बहुत अच्छा आता है सबके साथ बहुत मज़ा आता है क्योंकि यह नया शो है एक नई बॉंडिंग है हमारी तो हम सब एक दूसरे को जान रहा है एक दूसरे के साथ बॉंडिंग कर रहा है तो इस नाइस एक मा का क्रिदार निवाना बहुत बढ़ी बात ही है तो आपका क्या श्रीन्ज रहां इस क्रिदार को लेकर आप थोड़ा मुश्किल होता है जब आपको बच्चे बहुत जादा पसंद नहीं है but obviously मैं अपने आसपास इतनी माओं को देखती हूँ, खुद की माओं को देखती हूँ तो it was easy kind of यहां से कुछ ले लिया, वहां से कुछ ले लिया types और मैं फिलहालने एक show देख रही हूँ, specially to play a mother in this show it's called Gilmore Girls, यह बहुत पुराना show है, Netflix पे है जिसको मैं study कर रही हूँ, कि इसमें मा और एक बेटी का relationship है जो मुझे लगता है बेला और जई का relationship है और वो बहुत ही amazing और unique है तो मैं उसको follow करती हूँ, ताकि मुझे वहां से inspiration मिले अभी भी show चल रहा है, आज कर दो देख आया हूँ, कि बच्छी का बड़्दे है और उसी बिच कुछ हो जाता है, तो आगे क्या twist आने वाला है तो मैं आपको नहीं बताऊंगे, आपको उसके लिए obviously एपिसोड देखना पड़ेगा बट बेला और अंकुष की लाइफ में कुछ बहुत बड़ा twist आने वाला है because of Arya, और उसका असर हम पे और आपको भी देखेगा एपिसोड में मैं आपने काफी शो किया हुआ है, अब तक सबसे वेश्ट पिंदार आपका गूंसा है, जो आपके दीखेगे बहुत तो बहुत गलत हुआ बहुत सारे है, I would say सबसे पहले तो खनक, जिसने मुझे इतनी popularity दी, जिसने मुझे हिंदी इंडिस्ट्री में क्या कहते है, एक फुटिंग दी, उसके अलावा I also like playing Mrig Naini, या फिर, recently मैंने अतरंगी के लेक शो किया था, जिसमें एपिसोडिक था, लेकिन I was playing a lesbian girl, so वो करन यह मुझे बहुत मजाया, साथी अगर में बात के लोग आप अब कहीं बहार जाते हों, तो आपको और लोग किस नाम से जानते हैं, किरदार के नाम, खनक, undoubtedly they call me खनक, बहुत कम हुआ है कि किसी और किरदार के नाम से बुला, I think खनक काफी popular हुआ था, और जब लोग बोलते इतने सालों बाद तो मुझे अच्छा भी लगता है, पारन बदलती ओडनी खनक, आप किना मिस करते हों, जब लोग आपको बुलाते हैं, बहुत ज्यादा, क्योंकि वो मेरा पहला शो था, बहुत रोमांटिक शो था, and I miss playing something like that, you know, एक रोमांटिक करेक्टर में play करना चाह उस वक्त रिष्टों की, feelings की, emotions की उतनी समझ नहीं होती, जितना मुझे लगता है, आज है, तो शायद में भी अभी अगर कोई रोमांटिक किरदार मिले तो उसे में बहतर तरीके से निभाबा हूँ, जी, आप जिन Big Boss Marathi भी किया हुआ है, तो अभी Big Boss भी चालो है, Big Boss 17, त अभी पिछले साल, Marathi Big Boss के आया है, बहर आने के बाद मैंने अपना एक भी एपिसोड नहीं देखा है, और शायद ये कॉंचियस डीटॉक्स है, जो मैं कुछ टाइम तक करूंगी, उसके बाद शायद मैं वापस फॉलो करना शुरू करूंगी, क्योंकि Big Boss आपके वोपर न और शायद भी जो आपके फॉलो कि आपके वह रिखते है, यह मैं सच्छी बताहू, जितना भी होता न उसमें बंदे जो भी कर रहा है, वो रिएल बहत ही कम होता है, वो हमेशा एक दोल्पूस बाता है, चाहे फिर वो Ankeeta Wiki' का जगडा हो, मुझे लगता है वो भी दोल्प बॉस में अपनी जगा बनाने के लिए popularity पाने के लिए similarly मुझे लगता है यह जो ट्राइंगल है यह भी ऐसा ही है पर में आप साथी आप वोईस आर्टिस्ट भी थे तो उसका एक्स्टिनस कुछ से अदमा चाहेंगे आप मैं सिफ वोईस आर्टिस्ट नहीं थी वट की मैं आज जे रह चकी हूँ 98.3 मिर्ची पर मैंने अपना मराथी शुरू किया था नाइ थिंक हिंदी चानल पर मुंबई में पहला मराथी शू था वो इस बिन अमेजिंग मुझे हर बार अलग कुछ करने में मजा आता है तो जब मैं पस gap था lockdown के टाइम पे obviously industry बंद हो गई थी तब मैं ये show कर रही थी अलग experience था कुछ सीखने को मिला अपना जो पुराना experience है as an actor as an actor भी हम voice के थूप बहुत जादे express करते रहते हैं तो I think that helped me in becoming an RG जी आज की एक खवर आई है बेहत CID के जो फ्रीडी थे उनका निधन हो चुका है इनेस जी का तो कुछ दो लाइन बोलना चाहिए बहुत उंदाक अलाकार थे जब भी वो screen पे आते थे हसी आती थी तो obviously एक श्रद्धानजली देना चाहूंगे उनको भगवान उनकी आत्मा को शांती दे उसके साथ एक बात और भी कहना चाहूंगे कि आज हमें उनकी याद आ रही है क्योंकि आज वो इस दुनिया से चले गए पर CID खतम होने के बात से लेके कि आज तक क्या किसी ने उन्हें पूछा था क्या उन्हें याद किया था This is a harsh truth of our media, our industry कि आपका एक शोग हतम हो जाता है तो आप गायब हो जाते हो दुनिया के माइंड से जब तक आपके साथ कुछ और घटना नहीं घटती तब तक So that is little saddling But I really wish कि उन्हें जो करना था जिंदगी में वो कर पाए हो और जहां भी हो खुश रहे मैं OTT के भी दौर चालूँ और अगर आपको मुपा मिले तो आप करना चाहिए हाँ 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 प्लीज मुझे OTT में काम करना है Because इतने अच्छे subjects इतने अच्छे shows आ रहे है कि ऐसा लगता है यह मुझे करना है I want to experience this I want to be in this place So obviously as an actor मेरी चाहत है कि मैं OTT पे जाओ फिल्म में भी करनू साथ में तो आप सेर करना चाहिए कि ऐसा कुशक फिर्दार है जो OTT में आया है अच्छी और आपको लगा है कि यह मुझे मिलना चाहिए था Okay, मैंने उसके लिए अउडिशन भी दिया था यह है इंतियाज अली का शी So जो में रोल है जो अरिती पहुण कर कर रहे है मुझे वो करना था इंतियाज जी जी और कोड़ी मूवी में लालिश काया था जी लालिश के बाद अभी एक और मुवी आरही है मराथी मूवी जो मैं यूके में शूट करके आयो अभी I don't know, ऐसे मैंने कुछ सोचा नहीं कि मुझे यह किरदार But I think Chandramukhi from Devdas Sorry Madhuri Madhuri is my goddess तो पहले माफी मागना ही पड़ती है But I think वो किरदार शायद मैं प्ले करना चाहूंगी You have always lucked me guys Even when I was not working you would send gifts on my birthday You would remember मेरे ना बहुत लॉयल ऐसे fans कम है लेकिन बहुत लॉयल है हम सब एक दूसरे को नाम से जानते है हम सब एक दूसरे पर चेक करते रहते अगर मैं कुछ time तक post ना करू ना तो मेरे यह जो fans है यह literally मुझे DM करते है Are you okay? Why aren't you posting? Is everything okay in life? So I really want to thank you guys for checking up on me again and again for being in my life for being in touch and for loving me so much I love you right back at you बहुत से fans होते है करी fans को अतनगी टाप को होते जो छोड़ी जोड़ी नोड़ी स्चीज करके भेज़ देते है अचा कोई fan मिला आपको आपके राइप एक fan मिली है जो अब मेरी दोस्त है उसका नाम है ऐश्वर्या मुझे आदा ओड़नी के टाइम पे ऐश्वर्या ने मेरे लिए पूरी वेबसाइट आपके लीवेड लाओ कर्या प्रिंदिटी गुट प्रिंजिक आपके लूच भेल्च किया थूच